नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो भी हमारे दोस्त Railway NTPC और Group D की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा सामान्य विज्ञान यानी कि General Science के टॉप मोस्ट 5000 क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ। 5000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ इस वीडियो से। तो आज हमारे पास होने वाले हैं पहले के 100 क्वेश्चन। तो इस हिसाब से डेली आपके पास वीडियो आते रहेंगे और कल से आपकी स्टार्ट हो जाएगी जीके की सीरीज़, जीके के 20,000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज़। आज स्टार्ट कर रहा हूँ सामान्य विज्ञान यानी कि General Science के 5000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज़। तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम आते रहे। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ कि हज़ार वाट यानी कि वन थाउजेंड वाट कितने अश्व शक्ति के बराबर है, यानी कि कितने हॉर्स पावर के बराबर है। तो इसका जो आंसर है वो है वन पॉइंट थ्री फोर वन और ये जो हॉर्स पावर है, अश्व शक्ति है, ये है मैकेनिकल हॉर्स पावर। इसके अलावा आपके दो हॉर्स पावर और होते हैं, एक तो होता है आपका मैट्रिक हॉर्स पावर, एक होता है इलेक्ट्रिक हॉर्स पावर। वो दोनों अलग है। जो बेसिकली हम यूज़ लेते हैं वो है आपका मैकेनिकल हॉर्स पावर और उसकी वैल्यू है वन पॉइंट थ्री फोर वन। दूसरा क्वेश्चन कि वेग की परिवर्तन दर को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन। और इनमें से ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको पता चलेगा कि किस हिसाब से क्वेश्चन पूछे जाते हैं रेलवे में। तीसरा क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण त्वरण न्यूनतम कहाँ पे होता है? तो वो होता है पृथ्वी के केंद्र पर। चौथा क्वेश्चन के चलते लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? तो दो ही चीज़ें हो सकती है, आपका वजन बढ़ेगा या घटेगा। एक्चुअली में बढ़ता घटता नहीं है, तो वो आपको ऐसा प्रतीत होता है कि आपका वजन जो घटा हुआ प्रतीत हो रहा है या फिर बढ़ा हुआ प्रतीत हो रहा है। जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो आपको ऐसा लगता है कि आपका वजन घट रहा है, और ऊपर की तरफ जाती है तो आपको ऐसा लगता है कि आपका वजन बढ़ गया है। तो यही दो रीज़न होते हैं। पांचवा क्वेश्चन के समय, तापमान, दूरी एवं वेग में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है यानी कि सदिश मात्रा है? तो इन चारों में से है वो वेग जो एक सदिश मात्रा है यानी कि वेक्टर है। बाकी जितनी भी अदर है जैसे कि दूरी है, तापमान है, समय है, ये आपके है अदिश, ठीक है, अदिश राशि है यानी कि आपका स्केलर क्वांटिटीज है। छठा क्वेश्चन, ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? कैंडेला। सातवां क्वेश्चन के पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है दोस्तों एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। आठवां क्वेश्चन के रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। नौवां क्वेश्चन के किसी मनुष्य का भार यदि पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तब चंद्रमा पर उसका भार लगभग कितना होगा? तो 100 न्यूटन होगा। आप सभी को पता है कि पृथ्वी पर जितना भी आपका भार होता है और तो चंद्रमा पर कितना हो जाता है उसका एक बटा छः, तो 600 न्यूटन है तो इसका कर दो एक बटा छः तो आपका जो आंसर आएगा वो हो जाएगा 100 न्यूटन। तो कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ के बाहर में और वहाँ के बाहर में जो डिफरेंस होता है वो कितना होता है, वन बाय सिक्स का।
दसवां क्वेश्चन, कंक्रीट रोड की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, क्यों होता है? ये रीजनिंग टाइप के आपके क्वेश्चन है साइंस के। रीज़न क्या है इसका कि क्योंकि बर्फ और पैरों के मध्य जो आपका घर्षण होता है वो कंक्रीट और पैरों के मध्य घर्षण से कम होता है, इसलिए बर्फ पर चलना कठिन होता है कंक्रीट की रोड की अपेक्षा, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन, रेडियन इकाई को किसके मापन में उपयोग किया जाता है? कोण के मापन में, ठीक है। कोण के मापन में आपकी जो इकाई होती है मापने की वो होती है रेडियन। बारहवां क्वेश्चन, तो फायरिंग करने के बाद पीछे धक्का लगना न्यूटन के गति के कौन से नियम के अनुसार है? तो न्यूटन का गति का जो तीसरा नियम है उसके अनुसार, जो आपका क्रिया प्रतिक्रिया का जो नियम होता है उसके अनुसार होता है ये, ठीक है। थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन, जिसे हम इंग्लिश में बेसिकली कहते हैं कि every action has equal and opposite reaction, तो वही आपका यहाँ पे लॉ लगेगा। तेरहवां क्वेश्चन के यदि एक कण का वेग अपने प्रारंभिक मान का एक तिहाई, ठीक है, कितना, एक तिहाई कर दिया जाता है तो कण की गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी एक बटा नौ गुनी, ठीक है। बेसिकली इसका हम स्क्वायर कर देते हैं तो ये हो जाएगा वन बाय नाइन। अगर क्वेश्चन में ऐसा आ जाए, देखिए कई बार क्वेश्चन में चेंज कर देते हैं, एक तिहाई की जगह अगर मैं कह दूं कि तीन गुना कर दिया जाए तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे वन बाय नाइन की जगह फिर आंसर हो जाता नौ गुना। अगर यहाँ पे एक तिहाई की जगह तीन गुना ना करके दो गुना हो जाता, ठीक है, दो गुना कर दिया जाए तो कण की गतिज ऊर्जा कितनी होगी, तो हो जाएगी चार गुना, ठीक है। हर एक चीज़ का आपको स्क्वायर करते रहना है, इस हिसाब से आपका ये वाला आंसर आ जाएगा। ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का क्या अर्थ है कि ऊर्जा संरक्षित है, न इसका सृजन होता है न ही विनाश। Energy can neither be created nor be destroyed, simple आपने सुना होगा, ये इसका सिद्धांत है, इसका कार्य। पंद्रहवां क्वेश्चन के निम्न तापमान, निम्न गति, निम्न दाब एवं निम्न घनत्व में से किसके कारण बादल आकाश में तैरते हैं? तो रीज़न है इसका निम्न घनत्व के कारण। सोलहवां क्वेश्चन कि जब कार एक मोड़ लेती है तो कौन सा बल है जो हमें बाहर की ओर धक्का देता है? तो वह है अपकेंद्री बल, जिसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कहते हैं। अगला देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन के जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है? किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक है, ध्यान रखना केजी मीटर स्क्वायर इसकी यूनिट है। यूनिट वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं रेलवे के अंदर। अठारहवां क्वेश्चन के किसी वस्तु के तरल पदार्थ पर रखे जाने से उत्पन्न ऊर्ध्वगामी दबाव को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं बायंट फोर्स, ठीक है। उन्नीसवां क्वेश्चन के रोलर कोस्टर की सवारी में कौन सा बल कार्य करता है? तो वो करता है अभिकेंद्री बल, यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स। बीसवां क्वेश्चन, डेयरियों में दूध से क्रीम अलग करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया यानी कि प्रोसेस कौन सा होता है? वो होता है अपकेंद्रीकरण।
ये जो वन लाइनर क्वेश्चन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट दे रहा हूँ आपको, एक एक सिलेक्ट कर करके आपके लिए लिए हैं और उसी हिसाब से पूरे पाँच हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे। इक्कीसवां क्वेश्चन के सौरमंडल का हीलियोसेंट्रिक मॉडल सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? निकोलस कॉपरनिकस द्वारा। बाईसवां क्वेश्चन के रेल की पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी के पट्टे जिन्हें हम स्लीपर्स कहते हैं क्यों लगाए जाते हैं? तो इसका रीज़न है कि गाड़ी द्वारा उत्पन्न जो दबाव होता है उसको कम करने के लिए। आपने देखा होगा जैसे कि ये आपकी रेल की पटरियाँ हैं, इनके बीच में इस टाइप से ये स्लीपर्स लगे होते हैं। पहले लकड़ी के हुआ करते थे, आजकल आपको ये कंक्रीट के यानी कि सीमेंट के देखने को मिलते हैं, आपने देखे होंगे, और नहीं देखे हैं तो आप गूगल पे जाके सर्च कर लेना रेल स्लीपर्स, तो आपको दिख जाएंगे। आपने देखे होंगे रेल में अगर आपने यात्रा की है तो। तो ये जो आपकी पटरियाँ होती हैं इनके बीच में ये स्लीपर्स होते हैं। तेईसवां क्वेश्चन के बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? नेफोस्कोप। जितने भी यंत्र हैं, ठीक है, इस चीज़ को नापने वाले या उस चीज़ को जो भी है, वो जितने भी आपके यंत्र है यानी कि जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट है उनके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। रेलवे में ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं, किसी ना किसी का पूछ लिया जाता है। अगला चौबीसवां क्वेश्चन के विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा किस ऊर्जा में रूपांतरित होती है? तो वो होती है यांत्रिक ऊर्जा में। ये ऊर्जा रूपांतरण वाले क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं रेलवे के, बहुत से रेलवे क्वेश्चन में देखे गए हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन के एसआई इकाई में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? डायोप्टर। छब्बीसवां क्वेश्चन के क्रायोजेनिक इंजनों का प्रयोग किस में होता है? तो वो होता है रॉकेट प्रौद्योगिकी में। रॉकेट के अंदर आपका क्रायोजेनिक इंजन लगता है। सत्ताईसवां क्वेश्चन के मैदान की अपेक्षा रेगिस्तान की रात अधिक ठंडी होती है क्योंकि वहाँ, अब इसका रीज़न क्या है, क्योंकि रेगिस्तान में जो बालू होती है वो जितनी जल्दी गर्म होती है उतनी जल्दी ठंडी भी हो जाती है, इसलिए वहाँ की जो रात है वो अधिक ठंडी होती है एज़ कंपेयर टू आपके ग्राउंड यानी कि मैदान। अट्ठाईसवां क्वेश्चन कि पार्श्व विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को क्या कहते हैं? तो इसके अनुपात को कहते हैं हम पाइसन अनुपात। चलते हैं उनतीसवें क्वेश्चन की ओर कि निर्वात में यदि तीन वस्तु कौन कौन सी है, लोहा, कागज़ और पत्थर को गिराया जाए तो पृथ्वी पर कौन पहले आएगा? तीनों ही एक साथ आएंगे, क्योंकि निर्वात क्या है बेसिकली आपका वैक्यूम, वैक्यूम है जहाँ पे हवा नहीं होती है, तो जो भी चीज़ आप गिराओगे वो समान गति से ही मूव करेगी। तो अगर वहाँ पे चाहे कोई चीज़ भारी है कोई चीज़ हल्की है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, निर्वात यानी आपका वैक्यूम। तीसवां क्वेश्चन के किसी हवाई जहाज़ की ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? वो है अल्टीमीटर। इकतीसवां क्वेश्चन कि कोयला, यूरेनियम, पेट्रोलियम, सौर ऊर्जा में से कौन सी ऊर्जा अपरंपरागत स्रोत है? तो वो है आपकी सौर ऊर्जा इन चारों में से। बत्तीसवां क्वेश्चन के हवा का बुलबुला किस लेंस की तरह कार्य करता है? अवतल लेंस जैसा कार्य करता है।
तैंतीसवां क्वेश्चन के बरसात की बूंदों के गोलाकार होने का कारण क्या है? वो है पृष्ठ तनाव। चौंतीसवां क्वेश्चन के परमाणु के द्रव्यमान को अभिव्यक्त किया जाता है किसके अंदर? ए एम यू में, एटॉमिक मास यूनिट में। पैंतीसवां क्वेश्चन, भारी जल यानी कि ड्यूटेरियम ऑक्साइड क्या है? D two O. एग्जाम में कई बार आ जाता है कि भारी जल का रासायनिक जो आपका नाम है वो पूछ लिया जाता है कई बार, तो वह है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। और रासायनिक इसका फॉर्मूला पूछा जाता है कई बार, तो वह है डी टू ओ। छत्तीसवां क्वेश्चन के एक परमाणु में प्रोटोनों तथा न्यूट्रॉनों के एकत्रित रूप को क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं न्यूक्लियॉन। सैंतीसवां क्वेश्चन कि न्यूक्लियस में परमाणु क्रमांक यानी कि एटॉमिक नंबर को कौन दर्शाता है? वो दर्शाता है प्रोटॉन। अड़तीसवां क्वेश्चन के इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कणों को कहा जाता है पॉजिट्रॉन। इन्हें बेसिकली कहा जाता है एंटी पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अगर इंग्लिश में बताऊं तो एंटी पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन कहा जाता है पॉजिट्रॉन को। उनचालीसवां क्वेश्चन के विद्युत रूप से परमाणु क्या है? तो विद्युत रूप से जो परमाणु है वो है उदासीन। चालीसवां क्वेश्चन की लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक कौन सा कार्बन है? तो वह है कार्बन 14। जो आपने सुना होगा कार्बन डेटिंग से लकड़ी वगैरह की आयु ज्ञात की जाती है, तो वो कौन सा कार्बन होता है? कार्बन 14। इकतालीसवां क्वेश्चन के जे जे थॉम्सन ने ऋण आवेशी कण इलेक्ट्रॉन की खोज कब की थी? 1897 में। बयालीसवां क्वेश्चन के दो तत्वों की परमाणु संख्या समान है किंतु इनके गुण भिन्न भिन्न है, ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं आपके समस्थानिक यानी कि आइसोटोप्स। ठीक है, तिरालीसवां क्वेश्चन के किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या हो सकती है कितनी? 8 होती है। पहले में 2 होती है, दूसरे के अंदर आपकी 8 हो जाती है। चौवालीसवां क्वेश्चन के one S two, two S two, two P six, three S one electronic विन्यास किस तत्व को सूचित करता है? यानी कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दे रखा है ये किस तत्व का है? वह है सोडियम का। पैंतालीसवां क्वेश्चन के आधुनिक आवर्त सारणी किस पे आधारित है? परमाणु क्रमांक पर। छियालीसवां क्वेश्चन के किसी परमाणु का सबसे हल्का कण कौन सा होता है? वो होता है इलेक्ट्रॉन। सैंतालीसवां क्वेश्चन के नाभिकीय संयंत्र में मॉडरेटर का कार्य क्या है? तो मॉडरेटर का जो कार्य होता है, वर्क है, वो है कि न्यूट्रॉनों को धीमा करना, न्यूट्रॉनों की जो गति है उनको धीमा करना। अड़तालीसवां क्वेश्चन के वह पदार्थ जिसके कारण रासायनिक अभिक्रिया की दर बदल जाती है लेकिन वह स्वयं रासायनिक रूप से परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है उत्प्रेरक यानी कि कैटलिस्ट आपका। उनपचासवां क्वेश्चन के क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? वह है सोडियम सिलिकेट। जितने भी आपके रासायनिक नाम है, रासायनिक फॉर्मूला है, वो इंपॉर्टेंट है। तो क्वार्ट्ज का हो गया आपका रासायनिक नाम सोडियम सिलिकेट। पचासवां क्वेश्चन देखिए, यहाँ से नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ लिख देता हूँ, C A O H whole twice किसका रासायनिक सूत्र है? तो वो है स्लेक्ड लाइम का।
इक्यावनवा क्वेश्चन कि एल्केन का सूत्र क्या है? तो एल्केन का सूत्र आगे, आ, सूत्र जो है वो आपका है C N H two N plus two, ये इसका सूत्र है। बावनवा क्वेश्चन के तापमान के बढ़ने के साथ परमाणुओं का औसत वेग बढ़ता है घटता है? तो वो हमेशा बढ़ता है तापमान के बढ़ने के साथ। तिरपनवा क्वेश्चन के ऐसे दो तत्वों जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है लेकिन जिसकी द्रव्यमान संख्या समान हो उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं समभारिक आइसोबार्स। चौपनवा क्वेश्चन के यूरेनियम का कौन सा आइसोटोप न्यूक्लियर रिएक्टर में होने वाली श्रृंखला प्रतिक्रिया को जारी रखने की क्षमता रखता है? तो यूरेनियम का कौन सा आइसोटोप होगा? यू दो सौ पैंतीस, ये इसका नंबर है, you for uranium, और दो सौ पैंतीस हो गया इसका आइसोटोप का नंबर। पचपनवा क्वेश्चन के बीटा किरणों का वेग प्रकाश के वेग के कितने भाग के बराबर होता है? तो नाइन बाई टेन इतने भाग के बराबर होता है। छप्पनवा क्वेश्चन के आवेश रहित कण कौन सा है? वो होता है आपका न्यूट्रॉन। सत्तावनवा क्वेश्चन के हीरे में जो चार कार्बन होते हैं वो एक दूसरे से किस प्रकार अनुबंध है? टेट्राहेड्रल टाइप से अनुबंध होते हैं वो। अठावनवा क्वेश्चन के किन किरणों को इलेक्ट्रॉन की धारा भी कहा जाता है? तो कहा जाता है कैथोड किरणों को, कैथोड रेज को। उनसाठवां क्वेश्चन के साबुनों को किस रूप में वर्गीकरण किया जा सकता है? तो किस रूप में किया जा सकता है वर्गीकरण? हाइड्रोकार्बन। साठवां क्वेश्चन, आवर्त सारणी में किसकी शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता यानी कि एफिनिटी है? तो वो होती है रेडॉन की। इकसठवां क्वेश्चन के आवर्त सारणी का अंतिम स्थायी नाभिक वाला तत्व कौन सा है? वो है यूरेनियम। बासठवां क्वेश्चन, ब्रोमीन किस वर्ग का सदस्य है? हेलोजन का, ठीक है, हेलोजन गैस का है। तिरसठवां क्वेश्चन के रेडियो एक्टिव आयोडीन का प्रयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? वो है थायराइड के उपचार के लिए। चौसठवां क्वेश्चन के जीवाश्मों यानी कि फॉसिल्स की आयु निर्धारित करने के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है? तो वो तकनीक कौन सी है? रेडियो कार्बन तकनीक। पैंसठवां question, ammonia, carbon monoxide, oxygen तथा हाइड्रोजन में से किसमें एक तीखी गंध होती है? तो वो होती है अमोनिया में। छियासठवां क्वेश्चन कि एकमात्र अधातु जो कमरे के तापमान पर द्रव में बदल जाती है वो है ब्रोमीन। सड़सठवां क्वेश्चन कि आनुवंशिक अभियांत्रिक का दूसरा नाम क्या है? पुनः संयोजक डीएनए प्रौद्योगिकी, ये इसका दूसरा नाम है। अड़सठवां क्वेश्चन के प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई कौन सी है? अमीनो अम्ल यानी कि अमीनो एसिड। प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल आवश्यक होते हैं यानी कि अमीनो एसिड कितने आवश्यक होते हैं? टोटल ट्वेंटी होते हैं, जिसे हम कहते हैं कंप्लीट प्रोटीन। तो उसको बनाने के लिए कितने आपके अमीनो एसिड चाहिए? ट्वेंटी। सत्तरवां क्वेश्चन के मानव शरीर में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? फोर्टी सिक्स पेयर में होती है, ट्वेंटी थ्री पेयर होते हैं तो वो बन जाती है forty six. Seventy one question, RNA का मुख्य कार्य क्या है? प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, ये इसका मुख्य कार्य होता है, वर्क है।
बहत्तरवां क्वेश्चन के डीएनए संरचना का मॉडल किसने दिया? वॉटसन और क्रिक ने। तिहत्तरवां क्वेश्चन के आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है लाइसोसोम को। एक तो जितने भी उपनाम वाले क्वेश्चन हैं जिनके भी एक्स्ट्रा नाम दिए होते हैं, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन है कि आत्महत्या की थैली तो लाइसोसोम का कहा जाता है। एक तो ऐसे क्वेश्चन, दूसरे कि किसने इसका आविष्कार किया, किसने इसकी संरचना की, ऐसे क्वेश्चन रेलवे में बहुत पूछे जाते हैं, किसी ना किसी का आपको देखने को ज़रूर मिल जाता है एग्जाम में। चौहत्तरवां क्वेश्चन के हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? प्रोटीन संश्लेषण के लिए। उनको इस आविष्कार के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। पिछहत्तरवां क्वेश्चन के पौधा कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। छिहत्तरवां क्वेश्चन कि ऑक्सिन क्या है? एक पादप हार्मोन है। अगला क्वेश्चन, दो अनाज की फसलों के बीच फलीदार पौधे को उगाने से किसकी पूर्ति होती है? तो वो हो जाती है मिट्टी में नाइट्रोजन की पूर्ति, इसको उगाने से हो जाती है। अठहत्तरवां क्वेश्चन के मानव शरीर कोशिका में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? वो होती है बाईस जोड़ी। अगला क्वेश्चन कि जीन के अचानक परिवर्तन को जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुक्रमता रखती हो वह क्या कहलाता है? म्यूटेशन यानी कि उत्परिवर्तन कहलाता है। अस्सीवां क्वेश्चन के फलों और फूलों के पीले व नारंगी होने का मुख्य कारण क्या है? किसके कारण होता है वो पीला और नारंगी? क्रोमोप्लास्ट के कारण। इक्यासीवां क्वेश्चन के साइटोप्लाज्म कोशिका जिस झिल्ली से जुड़ी रहती है वो कौन सी झिल्ली होती है? प्लाज्मा झिल्ली। बयासीवां क्वेश्चन के कोशिका का शक्तिगृह कहा जाता है किसको? सूत्र कणिका को। तिरासीवां क्वेश्चन के डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एवं डायग्नोस्टिक का केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो वो है हैदराबाद में। अगला question, Salmonella, Rhizobium, E coli तथा स्यूडोमोनास में से नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कौन सा है? तो वो है राइजोबियम। अगला क्वेश्चन कि डिप्थीरिया तथा इन्फ्लुएंजा बीमारी किन कारणों से होती है? तो डिप्थीरिया तो होती है बैक्टीरिया से, इन्फ्लुएंजा होती है वायरस से, क्रमश लिखा हुआ है। छियासीवां क्वेश्चन कि जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसमें उत्पन्न होता है क्या? Lactic acid. सत्तासीवां क्वेश्चन के जीका वायरस मनुष्य में संचारित होता है किसके द्वारा? मच्छर द्वारा। अट्ठासीवां क्वेश्चन के चेचक के लिए टीका किसने खोजा था या इसका आविष्कार कौन है? एडवर्ड जेनर। अगला क्वेश्चन, डायलेक्सिया किससे संबंधित है? बेमेल अक्षरों को पढ़ने में कठिनाई से, इस चीज़ से ये संबंधित है। नब्बेवां क्वेश्चन के जीवाणुओं की रोम जैसी संरचना को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? फ्लैजिला। एड्स का क्या अर्थ है, यानी कि फुल फॉर्म क्या है? बेसिकली फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ये इसका फुल फॉर्म हो जाता है। अगला क्वेश्चन के पनीर बनाने में किस किण्वक का प्रयोग होता है? रेनिन का।
अगला, किसी बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए खमीर यानी कि जो यीस्ट होता है का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? वो किया जाता है ब्रेड को मुलायम और लचीला बनाने के लिए, ये इसका रीज़न है। अगला, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? ल्यूवेन हॉक ने। अगला, पृथ्वी पर पाई जाने वाली सूक्ष्मतम वनस्पति है एल्गी। अगला, फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी। अगला क्वेश्चन कि किसी भी वृक्ष की आयु सर्वोत्तम रूप से किस प्रकार ज्ञात की जा सकती है? तो उसका आंसर है कि इसकी पीढ़ में क्रॉस सेक्शंस की रिंग्स को गिनकर। आपने कभी देखा होगा पेड़ कटा हुआ हो, उसको देखना कभी भी, ये जो गोल हिस्सा होता है, ठीक है, जब आप पेड़ को काटोगे तो ऊपर से इस टाइप्स का दिखेगा, अंदर इसके कुछ रिंग्स होती है, इनको गिन कर इसकी आयु ज्ञात की जाती है कि इसकी आयु कितनी हो सकती है। अगला क्वेश्चन के पौधे का वह भाग जो पानी एवं विलेयों को जड़ों से पौधों के अनेक भागों में ले जाता है वह कौन सा है? जाइलम। अगला, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होती है किस ऊर्जा के अंदर? रासायनिक ऊर्जा में। अगला क्वेश्चन के पौधों में गैसों का विनिमय किसके द्वारा होता है? स्टोमेटा द्वारा। तो आज के 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। 5000 क्वेश्चंस प्लस की जो सीरीज़ है उसका आज का ये पहला वीडियो है और अब आपके लिए हमेशा वीडियोस आते रहेंगे। पूरे हम 5000 कम से कम क्वेश्चन तो करेंगे ही करेंगे, इससे ऊपर भी क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आएंगे और अच्छे भी लगे होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।